नई उम्मीदों के साथ जहां नए साल का आगाज हो चुका है, वहीं ये जानकारी भी कुछ कम रोचक नहीं है कि दुनिया भर में साल के पहले दिन कितने बच्चे पैदा हुए हैं। नववर्ष पर 1 जनवरी को भारत में साठ हजार बच्चे पैदा हुए हैं। एक अनुमान के मुताबिक माना जा रहा है कि इस साल पैदा होने वाले बच्चों की संख्या दुनिया भर में कोरोना वायरस बीमारी से मरने वालों की संख्या से कई गुना अधिक है। यहाँ आपको बता दें कि खास बात यह है कि पूरी दुनिया में साल के पहले दिन पैदा होने वाले बच्चों का ये सबसे बड़ा आंकड़ा है, जबकि ये संख्या 2020 के पहले दिए जन्म लेने वाले बच्चों की संख्या से 7,390 कम है। इसके अलावा चीन में इसी दिन 35,615 बच्चों ने जन्म लिया है, जिसका क्रम बच्चों के जन्म के मामले में दूसरे पायदान पर आता है। यूनिसेफ के मुताबिक दुनिया भर में नववर्ष के पहले दिन करीब तीन लाख इकहत्तर हजार पाँच सौ चार बच्चों ने जन्म लिया। अकेले भारत में करीब साठ हजार बच्चों का जन्म हुआ। यूनिसेफ के अनुमान के मुताबिक 2021 में कुल 14 करोड़ बच्चों का जन्म होगा। उनकी औसत उम्र 80 से चौरासी वर्ष रहने का अनुमान है। बताते चले कि सरकार द्वारा हस्तक्षेप, विशेष नवजात शिशु देखभाल इकाइयां स्थापित करने जैसे अन्य कारणों से भारत में हर दिन एक अतिरिक्त हजार बच्चे जीवित रहते हैं। 2014 और 2020 के बीच सरकार द्वारा स्थापित 320 जिला स्तरीय एसएनसीयू की वजह से प्रत्येक वर्ष विशेष जरूरतों वाले एक लाख नवजात जीवित रहते हैं। यूनिसेफ बच्चों के बेहतर जीवन और उनके भविष्य के लिए काम करता है। गौरतलब है कि भारत का नाम दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाले देशों में शुमार है। अमेरिका ने हाल ही में एक रिपोर्ट जारी की थी जिसमें यह अनुमान लगाया गया था कि भारत की आबादी इक्कीसवीं सदी में दुनिया के दूसरे देशों के मुकाबले सबसे तेजी से बढ़ेगी और वह जल्द ही सबसे बड़ी आबादी वाला देश बनने वाला है। भारत की आबादी फिलहाल 1.3 बिलियन है। इस आबादी के साथ ही वह दुनिया का दूसरा सबसे बड़ी आबादी वाला देश बना हुआ है। पहले स्थान पर चीन है, लेकिन अमेरिकी अनुमान के मुताबिक जिस गति से भारत की आबादी बढ़ रही है उसके हिसाब से साल 2024 तक भारत चीन को पीछे छोड़ सकता है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.